क्षमा न करना एक बोझ जैसा होता है आपकी आत्मा पर। हम ये सब कूड़ा अपने साथ लिए फिरते हैं। वे सब लोग जिनसे हम क्रोधित होते हैं, सरकार पर, पड़ोसियों पर, बच्चों पर, गाड़ियां चलाने वालों, सहकर्मियों, ससुराल वालों, अपराधियों, पतियों। आप जहां जाते हैं इन सब चीजों को अपने साथ ले जाते हैं, अपने साथ ले जाते हैं। आप लोगों के साथ संबंध रखने की कोशिश करते हैं, पर इस कूड़े से उनका भी नुकसान करते हैं, उन्हें भी आप हानि पहुंचाते हैं। <laughs> अपनी इन समस्याओं से लोगों को घायल करते और चोट पहुंचाते हैं। देखिए, मुझे जीवन में कष्ट उठाने पड़े और किसी को क्षतिपूर्ति करनी होगी। ऐसे लोगों से भरपाई करवाने की कोशिश बंद करें जो नहीं दे सकते, परमेश्वर करेंगे। अपने जीवन के इन बोझ और समस्याओं से छुटकारा पा लें। अपनी चिंता परमेश्वर के हवाले कर दे, अपने को उनके हवाले करें और यूसुफ जैसे बने। फिर से तुम मेरा बुरा करना चाहते थे, परमेश्वर उससे अच्छा नहीं कर सकते। यदि आप क्रोध करने में धीमे होते हैं तो आप महाबली से बेहतर होते हैं। मनुष्य की शक्तिशाली आत्मा उसे शारीरिक दर्द और कष्ट में स्वस्थ बनाए रखता है। एक प्रसन्न दिल दवा की तरह चंगा करता है। एक उदास आत्मा, बोझिल आत्मा हड्डियों को सुखा देता है। ईर्ष्या और जलन हड्डियों के सड़ जाने के समान है। आपको सुबह के वक्त अपने को आईने में देखकर ये नहीं सोचना कि आप बाहर से अच्छे दिख रहे हैं और सब ठीक-ठाक है। अपने को जाकर परमेश्वर के वचन के आईने में देखें। हम उसे सजाकर गिरजे ले जा सकते हैं, पर परमेश्वर प्रभावित नहीं होते, ये मत भूलिए। <laughs> मैंने सब मेल करता हुआ पहना है, जूते मेल खाते हैं और साथ ही ये छोटी सी चीज भी मेल खाती बालियां पहनी है, चप्पलें, ये सब कुछ मैच किया हुआ है। मेरे ज्वेलरी भी मैच हो रही है, ये इयररिंग भी मैच हो रहे हैं और मेरे बाल भी। तो हम चलें। पर क्या आप जानते हैं परमेश्वर इन्हें नहीं बल्कि दूसरे कपड़ों को देखते हैं। बाइबल में लिखा है प्रेम पहन लो, कोमल हृदय वाली दया और करुणा पहन लो, मसीह को पहन लो, नए मनुष्य को पहन लो, पुराने मनुष्य को उतार दो। मैंने आज आत्मिक पोशाक भी पहनी है। बाइबल में ये नहीं लिखा कि ईर्ष्या को पहन लो, जलन को पहन लो।
उन्हें त्याग करके गिरजे ले जाओ। तीर निशाने पर लगा है। क्षमा न करना परमेश्वर के साथ आपके व्यक्तिगत संबंध के आड़े आता है। यही आपके लिए क्षमा करने का पर्याप्त कारण है। आपकी प्रार्थनाओं में बाधा आती है, आप परमेश्वर की उपस्थिति का आनंद नहीं ले सकते। आपको हमेशा ऐसा अनुभव होता है कि कुछ तो गलत है। किसी ऐसे व्यक्ति से क्रोधित रहने का क्या लाभ जो आनंद ले रहा है और जिसे इसकी परवाह नहीं कि आप परेशानी से कोई बात नहीं बनती। आप उन्हें बिल्कुल परेशान नहीं कर पाते। आप केवल बाहर खड़े होकर दावत को देखते हैं। परमेश्वर हम क्षमा नहीं कर सकते यदि <laughs> हम क्षमा नहीं करते, हम प्रेम नहीं कर सकते यदि हमने दिल से क्षमा न किया हो। हमें इस सब कूड़े से छुटकारा पाना है और परमेश्वर के तरीके सब करना है। आप क्षमा न करके शैतान के लिए बहुत द्वार खोलते हैं। वैसे हमें किन्हें क्षमा करना चाहिए? दूसरे लोगों को, अपने को, और ये शायद अजीब लगे पर परमेश्वर को भी। आपको <laughs> हैरानी होगी कि कितने लोग परमेश्वर से क्रोधित होते हैं। वे कभी ये स्वीकार नहीं करते क्योंकि वे ये नहीं करना चाहते कि मैं परमेश्वर से क्रोधित हूं। कुछ लोग शायद मानेंगे, पर जानते हो असल में सचमुच बहुत खतरनाक होता है उनसे एक तरह से क्रोधित होना। और हम परमेश्वर से क्यों क्रोधित होते हैं? क्योंकि हमारी अपने जीवन के लिए एक योजना थी और हमने प्रार्थना की थी, विश्वास और अच्छा व्यवहार किया था, दशमांश दिया था, गिरजे गए थे, सेवा कार्य किए थे, परंतु हमें वो नहीं मिला जो हम चाहते थे। इतना ही नहीं, हमारी पहचान किसी और को जो हमारे जितने आत्मिक नहीं थे वो मिला था जो हम चाहते थे। देखा, अब आप में भी वो है, वो धार्मिक फरीसियों की अपने को हमेशा सही समझने की भावना जिसे परमेश्वर से घृणा है। सो अच्छा होगा कि आप परमेश्वर को क्षमा करेंगे यदि उनसे क्रोधित हैं, क्योंकि वे आपसे कहीं होशियार है और उनकी आपके जीवन के लिए एक बढ़िया योजना है। और मनुष्य का मन उसके राह की योजना बनाता है, परंतु परमेश्वर उसके कदमों को मार्गदर्शन देते हैं। बुरा मत मानिए, परंतु परमेश्वर से क्रोधित रहना मूर्खता है, क्योंकि वे अच्छे हैं हमारे जीवनों में, चाहे जो भी हो, परमेश्वर अच्छे हैं। और बेशक हमें निराशा होती है जब हम हमारी मर्जी अनुसार नहीं होता और ऐसी बातें देखते हैं जो गलत और अनुचित महसूस होती है। पर मेरी बात याद रखिए, यदि आप परमेश्वर पर दृष्टि रखेंगे और उनकी इच्छा और तरीका चाहेंगे तो गलत कुछ नहीं होगा।
आशा करती हूँ कि आपने क्षमा न करने को पहचानने के तरीके पर शिक्षा का आनंद लिया होगा। क्षमा न करने का मेरा अपना सफर बहुत कठिन रहा है और उसके द्वारा परमेश्वर ने मुझे क्षमा करने के फायदों के बारे में सिखाया। इसलिए मैंने किताब लिखी है, do yourself a favour and forgive. ये एक समस्या है जिसका हम सभी को सामना करना पड़ता है। आज इस पर चर्चा करने के लिए यहाँ मौजूद है जिंजर। यहाँ आने के लिए शुक्रिया।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, हम इसके लिए आभारी हैं।
मैं ये मान रही हूँ कि क्योंकि तुम क्षमा करने के बारे में शो पर हो तो शायद तुम्हारे अपने जीवन में भी कुछ उदाहरण होंगे।
<laughs> मैं किसी ऐसे को मिलना चाहूँगी जिसके जीवन में नहीं हो।
जी हाँ, तुमने ठीक कहा।
<laughs> क्षमा करना उन कामों में से एक है जो हम सभी को शायद अपने जीवन के हर दिन करना चाहिए।
बिल्कुल, हर दिन कोई ना कोई बात होती है।
जी।
कुछ बातें दूसरी बातों से बहुत छोटी होती हैं, पर मुझे पता है कि तुम्हारे अपने जीवन में एक बड़ी बात है जो तुम हमें बताने को तैयार हो, सो तुम क्यों नहीं हमें वो कहानी सुनाती?
जी।
और
देखिए, आप कहती हैं कि ये एक बड़ी बात है, पर मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात थी। मेरे पति और मैं कॉलेज के समय से प्रेम करते थे और हमारा विवाह हुए लगभग पंद्रह वर्ष हुए थे। ये कई वर्ष पहले की बात है जब मुझे संयोगवश पता चला कि उन्हें अश्लील सामग्री की आदत थी। मैं कहती हूँ मुझे ये संयोगवश पता चला। मैं नहीं समझती कि कुछ भी संयोगवश होता है जब परमेश्वर का हाथ हम पर होता है, पर वो विनाशकारी था। उसने सचमुच मेरे सामने बहुत से सवाल खड़े किए अपने संबंध के बारे में, क्योंकि मैंने इस पुरुष के साथ बहुत वर्ष गुजारे थे और मैं अपने संबंध को बहुत मजबूत समझती थी। <laughs> हम बहुत करीबी मित्र थे, प्रेम से रहते थे, हमारे बहुत बढ़िया बच्चे थे जो उस समय छोटे थे। और जब ऐसा हुआ, मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि ये ये वो व्यक्ति नहीं है जिससे मैं अपने को विवाहित समझती थी और मेरे लिए ये कई स्तरों पर तबाह करने वाला था।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये दिलचस्प है, जब हम अश्लीलता के बारे में बात करते हैं, लोगों का उसके प्रति भिन्न दृष्टिकोण होता है और वे एक दूसरे के पूर्णतः विरोधी होते हैं। लोग या तो ये कहते हैं कि वो बहुत घटिया चीज़ है जिसे हम मसीही होने के कारण नहीं देख सकते, हम उसके बारे में बोल नहीं सकते, पर फिर भी वो मसीही महिलाओं और पुरुषों के लिए सबसे बड़ी समस्याओं में से है। और दूसरी तरफ दुनिया के वो लोग हैं जो इसे पाप का दर्जा नहीं देना चाहते, क्योंकि वे ये सब करने की इच्छा रखते हैं, इसलिए वे कहते हैं ये स्वाभाविक है, वो इसके बारे में मजाक करते हैं, ये कुछ नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, इससे किसी को हानि नहीं होती।
हाँ। हम्म।
सो यहाँ मैं एक ऐसी परिस्थिति में थी जिसमें होने की मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। तो मैंने अपने पति टिम से बात की, तो उन्होंने मुझे उसी वक्त कह दिया कि तुम्हें गलतफहमी है, ये कोई इतनी बड़ी समस्या नहीं है। पर उसी शाम बाद में वो मेरे पास आए, वो रो रहे थे और उन्होंने मुझे सब कुछ बताया। उस मोड़ पर मुझे महसूस हुआ मानो मेरी दुनिया बदल गई हो। वो एक समस्या थी, एक बुरी लत थी जिससे वो हमारे पूरे संबंध के दौरान निपट रहे थे और इसलिए मैंने उनसे सवाल किया।
शायद तब से जब वो बहुत छोटे थे।
बिल्कुल, तब से जब से वे बहुत छोटे थे और वो बहुत शर्मिंदा और बहुत दुखी थे।
हम्म, हाँ।
पर उस समय मेरी भावनाओं को बहुत ठेस पहुँची और मैंने कहा, तुम कहते थे कि तुम मेरे प्रति हमेशा वफादार हो। उस समय मुझे महसूस हुआ कि मेरा उनके दिल और लालसाओं पर इकलौता अधिकार नहीं था, इसलिए वो वफादार नहीं थे।
तुम्हारा ये कहना दिलचस्प लगता है कि तुमने केवल अपने दुख के बारे में ही सोचा, पर वो भी बहुत दुखी थे।
जी हाँ, बिल्कुल। जी।
देखो, यदि मसीही संप्रदाय में लोग इन समस्याओं के बारे में बताने में स्वतंत्रता महसूस करते बिना आके और आलोचना किए जाने के डर से उन्होंने शायद बहुत पहले चले जाना था किसी के पास अपनी समस्या के बारे में बात करने के लिए।
जी। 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 ये सच है।
पाप पाप होता है, परंतु हमारा ये सोचने की तरफ झुकाव होता है कि कुछ पाप अन्य पापों से बेहतर होते हैं और हम मसीहियों को सचमुच ये समझने के लिए तैयार रहना चाहिए कि जो लोग बंधन में हैं उन्हें भी कष्ट होते हैं।
जी। हम्म।
यदि वो छुटकारा पाना चाहते हैं तो उन्हें भी कष्ट हो रहा है।
हम्म। बिल्कुल सच है, क्योंकि हम अपने गिरजे में नेतृत्व करते थे और हम हर चीज़ से जुड़े थे।
तो ये हम्म
मसीही टीवी पर लोग मुझे देखते थे। मेरी एक सार्वजनिक सेवकाई थी जिसे मुझे हर दिन जारी रखना पड़ता था। मैं जानती हूँ कि वो भी उससे दबाव महसूस करते थे, इसलिए उनके ना बताने के कई कारण थे, पर सब सहन करते समय मुझे रोज़ अपने चेहरे पर मुस्कुराहट लाकर एक अच्छी मसीही बनना पड़ता था, जबकि उसके साथ-साथ मैं क्रोध से आग बबूला हो रही थी।
तो क्या तुमने आरंभ में सोचा था कि तुम उसे क्षमा नहीं कर सकोगी या नहीं करोगी? क्या तुमने आरंभ से ही सोचा था कि तुम उन्हें क्षमा करने की कोशिश करोगी? तुम्हारी पहली प्रतिक्रिया क्या थी?
आ, मुझे बहुत बहुत धक्का लगा था। एक तो इसलिए कि मैं इसकी आशा नहीं कर रही थी और दूसरा इसलिए कि मुझे बहुत दुख पहुँचा था क्योंकि मुझे अनुभव हुआ कि मैं उनकी किसी बात पर विश्वास नहीं कर सकती। जैसे जब वो मुझे कहते थे कि मुझे तुमसे प्रेम है तो मुझे विश्वास नहीं होता था, आ, या मैं सुंदर दिख रही हूँ या वैसी ही कोई और बात, क्योंकि हर चीज़ बदल गई थी जिस पर मुझे विश्वास था। मैंने उस क्रोध को अपने अंदर रहने दिया क्योंकि मैं एक दृढ़ शक्तिशाली मनुष्य हूँ, सो मैंने दोबारा वैसे नहीं होने देना था। मुझे धक्का लगा था, इसलिए अपने अहंकार के कारण मैं दोबारा ऐसा कुछ नहीं होने देना चाहती थी। सो मेरा क्रोध एक सुरक्षा कवच था। यदि मैं उनसे क्रोधित रहती तो मुझे ये चिंता ना होती कि वो समस्या फिर से उठकर मुझे प्रभावित करेगी।
हाँ, बिल्कुल सही कहा। तो समस्या यह है कि जब हम लोगों को बाहर रखते हैं, हम एक दीवार बनाते हैं।
जी हाँ।
परमेश्वर को मुझे ये सिखाना पड़ा कि हम न केवल अपने को कैद रखते हैं बल्कि हम दूसरे लोगों को बाहर रखते हैं और हम प्रेम नहीं कर सकते यदि हम चोट खाने की संभावना के लिए तैयार नहीं होते।
जी हाँ, ये बिल्कुल सच है क्योंकि मैंने सोचा कि मैं उनसे क्रोधित रह सकती हूँ।
और ये किसी और चीज़ को प्रभावित नहीं करेगा। पर मैं अपने बच्चों के लिए अच्छी माँ कैसे बन सकती थी? मेरी सेवकाई कैसी हो सकती थी?
या परमेश्वर के साथ सही संबंध कैसे हो सकता था?
बिल्कुल। जब हम किसी बात के लिए क्रोधित होते हैं, हम अपने क्रोध को अलग खंडों में नहीं रख सकते। वो हर उस चीज़ में प्रवेश कर जाता है जिससे हम निपटते हैं।
हाँ।
सो मैं वैसा नहीं कर सकती थी। मुझे दरअसल उस स्थिति में पहुँचना था जहाँ मैं इतनी देर शांत होती कि परमेश्वर मुझसे बात कर सकते, क्योंकि आप जानती हैं कई बार कठिन होता है ये, क्योंकि मैं लगातार उसके बारे में सोचती कि मुझे क्या महसूस हो रहा था और इन्होंने ये किया था। मैं उन पर विश्वास नहीं कर सकती थी और ये कैसे हो सकता था। मुझे उस अवस्था में पहुँचना था जब मैं पर्याप्त टूट चुकी होती ताकि मैं परमेश्वर के सामने शांत रहकर उनसे मेरे साथ बात करने की प्रतीक्षा कर सकती। एक वचन था जो सचमुच सुंदर है, वो है दो तीमुथियुस, और उसमें कहा है, यदि हम अविश्वासी भी हों तो भी वो विश्वास योग्य बना रहता है, क्योंकि वो आप अपना इनकार नहीं कर सकता। परमेश्वर हमेशा वफादार रहते हैं।
सो परमेश्वर ने तुमसे टिम के बारे में तीमुथियुस में बात की। <laughs>
जी हाँ, ये बहुत व्यंग्यपूर्ण है, परंतु ये बिल्कुल सच है। ऐसा है कि मनुष्य हमेशा हमें दुखी करते रहेंगे और मैं भी हमेशा उतनी वफादार नहीं रहूँगी जितना मुझे होना चाहिए, परंतु परमेश्वर ने मुझे बार-बार क्षमा किया है क्योंकि यही उनकी पहचान है। यदि मैं परमेश्वर पर विश्वास कर सकती हूँ, वो मनुष्य पर दोबारा विश्वास करना नहीं है। मैं ये नहीं कह रही कि मेरे पति हमेशा परिपूर्ण रहेंगे, चाहे वे टूट चुके थे और इस गलती को सुधारने के लिए कुछ भी करने को तैयार थे, जो मुझे बहुत अच्छा लगा था, पर मुझे उन पर विश्वास नहीं था। मुझे उनके मामले में परमेश्वर पर विश्वास करना था और वो वफादार है।
सो सो एक बार जब तुमने उन्हें क्षमा करने का निर्णय कर लिया, तुम्हें कितना समय लगा उस पर काम करने में, तब जाकर तुम्हें उन पर दोबारा थोड़ा विश्वास होने लगा और तुमने क्रोध को जाता महसूस किया। मैं इसके बारे में व्यवहारिक बनना चाहती हूँ क्योंकि निर्णय लेना क्षमा करने का पहला कदम है लोगों के लिए प्रार्थना करने के लिए तैयार होना और उनसे थोड़ा स्वीकार करने के लिए भी तैयार रहना, पर इसमें समय लगता है, विशेष रूप से यदि घाव बहुत गहरा हो तो।
बिल्कुल लगता है। और मैं एक व्यवस्थित मनुष्य हूँ, सो मुझे एक योजना की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने पूछा, मैं ये किस तरह करूँगी प्रभु, आप इसमें से बाहर निकालने के लिए मेरी किस तरह मदद करेंगे?
<laughs>
इसलिए मुझे बहुत से सवाल पूछने पड़े थे, क्योंकि मुझे जितना संभव था सत्य को सामने लाना था ताकि मैं उनके साथ मिलकर उससे निपट सकती और आगे बढ़ सकती।
हाँ, बिल्कुल, दर्द।
और वो बहुत भयानक और दर्दनाक प्रक्रिया थी, वो बहुत बुरा था, पर होना ज़रूरी था। हमें मसीही परामर्श लेना पड़ा था ताकि हम वो कर सकते और साथ ही साथ उस प्रक्रिया में से गुजर सकते। हमें जवाबदेही की भी ज़रूरत थी जो बहुत बड़ी थी, तो एक के बिना दूसरा काम नहीं कर सकते, क्योंकि हम एक दूसरे को जवाबदेह हो सकते थे और हम किसी भी चीज़ के बारे में बात कर सकते थे।
हाँ, बिल्कुल।
मैं पूछ सकती थी कुछ भी और ऐसे ही वो भी पूछ सकते थे, क्योंकि ये सचमुच महत्वपूर्ण है।
हाँ।
चाहे उस।
पूरी प्रक्रिया में से गुजरने में बहुत समय लगा। वो नन्हे कदम थे जिनके द्वारा मैं परमेश्वर को नए काम करना आरंभ करके पुराने गढ़ तोड़ के एक नया संबंध बनाते देख रही थी। और पता है, हमारे विवाह को लगभग 27 साल हो गए हैं, सो ये बात 12 वर्ष पुरानी है। मैं उसके बारे में सोचती हूँ और ये मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि परमेश्वर ने उस गुप्त चीज़ को लिया जो हमारे यानी टिम और मेरे बीच में थी। हमारे विवाह में हमेशा से हमारे और परमेश्वर के बीच में थी, जिससे मैं अनभिज्ञ थी। उन्होंने वो लेकर उसका नाश किया और हमें एक नई नींव बनाने का मौका मिला, एक नया संबंध बनाने का जो हम उसके बगैर नहीं कर सकते थे। इसलिए चाहे क्षमा करना और पुनर्निर्माण की प्रक्रिया कितनी भी कष्टदायी थी, वो होना ज़रूरी था, क्योंकि अब हमारा संबंध बहुत सुंदर है और मेरी यही प्रार्थना है।
तुम्हारे दर्द से आज किसी को सीख मिलेगी।
मैं इसके बारे में ही बता रही हूँ क्योंकि आपने अचानक मुझसे पूछा था जब आप क्षमा पर अपनी किताब लिख रही थी कि क्या तुम्हारे पास कोई क्षमा करने की कहानी है जिसे मैं तुम्हें बताना चाहूँगी। इसलिए मैंने प्रार्थना की और टिम से पूछा, तो उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि तुम अश्लीलता के बारे में बात करो।
इससे
और मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि ये हमारी सबसे बड़ी इच्छा है, क्योंकि इसके बारे में बात करना आसान नहीं है।
इससे एक व्यक्ति के बारे में बहुत कुछ पता चलता है कि वे इच्छुक थे हमें उसे इस प्रोग्राम पर बताने देने के लिए जो पूरी दुनिया में प्रसारित होता है और सभी को बताने के लिए कि उन्हें समस्या थी अश्लीलता की लत की। पर ध्यान दीजिए, सच हमें आज़ाद करता है। यदि हम ये समझ सकें कि सच शायद बहुत बहुत कठोर हो और कई बार आपको उसका मूल्य भी देना पड़े, परंतु केवल सत्य ही आपको स्वतंत्र करेगा और सच के बिना सच्ची चंगाई नहीं हो सकती। इसलिए मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं बहुत आभारी हूँ कि तुम वो कहानी बताने की इच्छुक थी। मैं जानती हूँ कि परमेश्वर तुम पर अनुग्रह जरूर करेंगे फिर से पूर्णतः स्वस्थ होने के लिए, पर उसकी शुरुआत क्षमा न करने को तैयार रहने से होती है। जैसे कि तुम्हारे मामले में उस क्षमा का अर्थ था तुम्हारा वो संबंध जारी रखना और बहाल होना। मैं जानती हूँ कि कई बार क्षमा का अर्थ संबंध की बहाली होना अनिवार्य नहीं होता। ये इस पर निर्भर करता है कि क्या किया गया था और उसका क्या प्रभाव हुआ था तुम्हारे जीवन पर।
और उस प्रक्रिया में से गुजरते समय किए गए चुनाव।
वो चुनाव जो हम करते हैं, पर यह महत्वपूर्ण है कि हमें अपना सारा जीवन क्रोधित, कठोर और नाराज रहकर नहीं गुजारना है। हम चाहें तो इस आधार पर किताब लिख सकते हैं और आप तब ये संदेश ला रहे हैं कि अपने पर अनुग्रह करो और क्षमा करो। कृपया देखते रहिए। हम आपके कुछ सवालों के साथ लौटेंगे जो आपने इस अति महत्वपूर्ण विषय पर भेजे हैं। जिंजर, हमें बताने के लिए धन्यवाद।
आपका स्वागत इस मौके के लिए धन्यवाद।
फिर से स्वागत है। आज हम क्षमा करने के बारे में बात कर रहे हैं और जिंजर के पास दर्शकों के द्वारा भेजे कुछ सवाल हैं जिनका जवाब मैं देने की पूरी कोशिश करूँगी।
<laughs> मेरे विचार से आपकी ये कोशिश सचमुच बढ़िया होगी। तो चलिए हम एक नज़र देखते हैं। ये सवाल शायर ने भेजा है और उनका कहना है, आपने क्षमा के बारे में बहुत कुछ कहा है पर बहुत कम कहा गया है क्षमा मांगने की अहमियत के बारे में, ताकि क्षमा की प्रक्रिया आरंभ हो सके। हमारे परिवार में अहंकार लोगों को क्षमा मांगने से रोकता है, जबकि इससे चंगाई में बहुत मदद मिलती है।
मैं पूरी तरह समझ सकती हूँ उसे कैसे अनुभव होता है, उसकी क्या परिस्थितियाँ हैं। और मुझे भी इस तरह की समस्या होती थी। मैं ये सोचती कि मुझे तुम्हें क्षमा करने में बहुत प्रसन्नता होगी यदि तुम मुझसे क्षमा मांगोगे, पर उसके बाद परमेश्वर ने आखिरकार मुझे ये बात सिखाई कि हर बात के दो पक्ष होते हैं। यदि किसी को अफसोस नहीं है तब मेरी क्षमा नहीं स्वीकार सकता, पर इसे मुझे क्षमा करने से नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि जब मैं क्षमा करती हूँ तो अपने पर अनुग्रह करती हूँ।
बिल्कुल सही कहा आपने।
इसलिए मैं इस किताब में सामग्री के प्रस्तुतिकरण के तरीके के बारे में बहुत उत्साहित हूँ, क्योंकि मेरे विचार से इससे आँखें खुल जाएँगी और इसमें नया दृष्टिकोण है कि तुम्हें क्षमा करके बेशक मैं तुम्हारे लिए कुछ कर रहा हूँ, पर उससे अधिक मैं अपने लिए कर रहा हूँ। इसलिए आपको किसी के अफसोस न करने को अपने जीवन में जहर घोलने नहीं देना है, क्योंकि वो लोग ही दुखी रहेंगे यदि वे उसका सामना नहीं करेंगे जो उन्होंने किया है। बहुत से लोगों को घमंड की गंभीर समस्या है और उन्हें कभी अपनी गलती दिखाई नहीं देती। मैं इसे अच्छे से समझ सकती हूँ। ये सच में अधिक परेशान करने वाली चीज़ों में से है, विशेष रूप से यदि आपका किसी से करीबी संबंध हो जो ऐसा हो। पर इसलिए हमें लोगों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, क्योंकि असल में वे बंदी हैं। आप स्वतंत्र नहीं हो सकते यदि आप ये नहीं देख सकते कि आप ऐसा कुछ कर रहे हैं जिससे आपको मुक्त होना है। सो परमेश्वर चाहते हैं कि हम अपना हिस्सा करें और दूसरे व्यक्ति के हिस्से के बारे में वो चिंता करेंगे।
बिल्कुल सही।
<laughs>
ये रहा आपके लिए एक नया सवाल। ये रेचल ने पूछा है, उनका कहना है, मैं एक 38 वर्षीय मसीही महिला कारोबारी हूँ। मैंने हाल ही में अपनी कंपनी गंवा दी है कारोबार में अपने पार्टनर की हरकतों की वजह से। मैं क्योंकि अक्सर बाइबल पढ़ती हूँ, मुझे न केवल इस बात को छोड़कर परमेश्वर के हवाले करना है, बल्कि मुझे उसके लिए प्रार्थना करनी है, उसे क्षमा करना और परमेश्वर से उसे आशीष देने के लिए कहना है। पर मैं ये अपने सबसे बदतर शत्रु के लिए कैसे करूँ?
<laughs> मेरे विचार से मैं आज्ञाकारी में वो करना है। मैंने भी इसके बारे में बहुत सोचा है। मैं असल में क्या कहती हूँ जब मैं किसी को आशीष देती हूँ, प्रार्थना करती हूँ। मान लो मैं प्रार्थना कर रही हूँ कि उन्हें <laughs> आशीष मिले और मैं केवल ये नहीं चाहती हूँ, पर मेरे विचार से बहुत बार जब हम किसी को आशीष मिलने के लिए प्रार्थना करते हैं, उन्हें असल में सत्य मिलता है, उन्हें ज्ञान प्राप्त होता है। परमेश्वर उनके जीवन की किसी समस्या के बारे में उनकी आँखें खोलते हैं। उनके बाद इसके अलावा जब हम किसी को आशीष मिलने के लिए प्रार्थना करते हैं, आशीष शब्द का अर्थ है उनकी बुराई न करना। मेरे विचार से किसी को आशीष मिलने के लिए प्रार्थना करने के अलावा हमें ये निर्णय लेना है कि हम उसके बारे में ऐसे बात नहीं करेंगे जो उस व्यक्ति ने हमारे साथ किया था, जिससे कि उसका नाम खराब हो। ये सब आज्ञाकारी के नाम है और आपको अपनी भावनाओं को भुलाकर परमेश्वर के साथ सच्चे बनना है। परमेश्वर, मेरी ये करने की बिल्कुल इच्छा नहीं है। मैं ये भी नहीं जानती कि मैं आपसे कह सकती हूँ कि मैं सचमुच चाहती हूँ कि उन्हें आशीष मिले, पर मैं आपकी आज्ञा मानकर ये कर रही हूँ। लोग अपनी भावनाओं द्वारा बहुत आंकते हैं और हमें ये समझना है कि सबसे पहले वो विश्वास का कदम है। हम वो करने का निर्णय लेते हैं क्योंकि हमें पता होता है कि परमेश्वर चाहते हैं, उसके बाद वो आखिरकार हमारी भावनाओं को समझते हैं।
जी, बिल्कुल सही कहा। और ये सवाल बाल्टीमोर से किम ने भेजा है। मुझे ये सवाल अच्छा लगा है। मैंने देखा है कि Joyce क्षमा के बारे में सिखाती हैं, पर वे अक्सर उस शोषण के बारे में बोलती रहती हैं जो उनका उनके पिता के द्वारा हुआ था। क्या उसके बारे में बोलना चाहिए यदि हम क्षमा कर चुके होते हैं? तो क्या हमें उन बातों को क्षमा करके भुला नहीं देना चाहिए?
मैं ये जानती हूँ और मेरे विचार से ये एक अच्छा सवाल है। मेरे विचार से ये सचमुच अच्छा है। मेरा वो करने का एक उद्देश्य होता है। सो मेरा आपको ये जवाब है, उसके बारे में बोलने में आपको क्या उद्देश्य है आपका? जब मैं पहली बार टीवी पर आई तब मेरे पिता अभी जिंदा थे और मैं असल में उसके पास गई थी और तब तक उनके और मेरे संबंध पूर्ण बहाल नहीं हुए तो उन्होंने मसीह को स्वीकार नहीं किया था और मैंने उनसे कहा, मुझे महसूस हुआ कि मुझे आपको बताना चाहिए कि मैं उसके बारे में बोलने वाली जो आपने मेरे साथ किया था। मैंने कहा, मैं आपका दिल नहीं दुखाना चाहती, पर मैं जानती हूँ कि ऐसे लाखों लोग हैं जिन्होंने मेरी तरह चोट खाई है। मैं उनकी मदद करने की कोशिश करना चाहती हूँ, पर मैं उन्हें सत्य बताए बिना नहीं कर पाऊंगी। चाहे उस समय तक उनका बचाव नहीं हुआ था, उन्होंने मुझे वो करने की अनुमति दी, पर यदि उन्होंने मुझे नहीं भी दी होती तब भी मैंने वो करना ही था और मैं उनका निरादर नहीं करना चाहती। मैं अपनी माँ का दिल नहीं दुखाना चाहती थी, पर बहुत से लोगों को ऐसी समस्याएं हैं जिनके बारे में मैं कोई बात नहीं करना चाहती। सो मैं उसके बारे में एक उद्देश्य से बात करती हूँ, किसी चीज़ के बारे में केवल बात करने के लिए बोलना।
जी, आपका उद्देश्य है लोगों की मदद करना और सारी दुनिया में अनगिनत लोग हैं जिनके जीवनों को परमेश्वर इसके द्वारा प्रभावित कर सके हैं।
हाँ, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
इसलिए यदि हमारा उद्देश्य किसी को चोट पहुंचाना हो तो वो मदद करने के इरादे से भिन्न होता है। और ये सवाल फिलीपींस से कार्लोस ने भेजा है। उनका कहना है, हम कैसे किसी ऐसे को क्षमा कर सकते हैं जो बदलकर अच्छा बनने का वादा तो करता है पर वही गलती दोहराता है?
उसके लिए बहुत अनुग्रह की ज़रूरत होती है। दरअसल कोई व्यक्ति जितनी अधिक बार आपके साथ वही काम करता है, वो आपके लिए उतना अधिक चुनौती भरा होता है। इससे संबंधित मत्ती अठारह की एक कहानी है जहां पतरस ने पूछा, मुझे अपने भाई को कितनी बार क्षमा करना होगा? उन्होंने सात बार का सुझाव दिया, जो मेरे विचार से दिलचस्प है। मैं नहीं जानती उन्हें क्यों सात बार सूझा, छह या आठ क्यों नहीं, पर शायद उसे <laughs> सात सूझा होगा।
<laughs> जी, सात बार।
सात कैसे रहेगा? असल में ऐसा नहीं था कि 490 बार क्षमा करके तुम पीछे हट सकते थे, बल्कि उसका मतलब ये था कि जितनी बार आवश्यक हो, चाहे तुम्हें कितनी बार भी करना पड़े, ताकि तुम्हारा दिल साफ हो जाए और तुम परमेश्वर के साथ और दूसरों के साथ अपने संबंध को तबाह मत करो अपने मन में उसके कारण कड़वाहट भर के जो एक व्यक्ति आपके साथ कर रहा हो। देखिए, यदि आपका किसी ऐसे से संबंध हो जो लगातार आपको चोट पहुंचाता रहता हो, तब शायद आपको उस परिस्थिति से दूर जाना चाहिए। जहां तक विवाह की बात है, वो परिस्थिति भिन्न होती है, क्योंकि परमेश्वर आशा करते हैं कि हम जो संभव होगा वो करेंगे ताकि अपने विवाह में समस्याओं को हल कर सकें। परंतु हमें किसी ऐसे मित्र से संबंध कायम नहीं रखना चाहिए यदि वो लगातार हमारा दिल दुखाता रहे, बशर्ते हमें सचमुच विश्वास हो कि वे सच्चे दिल से बदलने की कोशिश कर रहे हैं और हमें विश्वास हो कि परमेश्वर असल में हमें उनके लिए एक उदाहरण के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं। इसलिए हम इन सभी सवालों का कोई एक सा जवाब नहीं दे सकते। परमेश्वर ने हमें एक पायदान या बलि का बकरा बनने के लिए नहीं बुलाया ताकि हम बैठकर लोगों को अपना शोषण करने दें और ये कहते रहें, मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ, मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ, मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ। हमको हर एक परिस्थिति को व्यक्तिगत रूप से आंकना चाहिए और देखना चाहिए कि हमें कैसे उससे निपट कर आगे बढ़ना है, पर हमें अपने पर भी अनुग्रह करना है।
बिल्कुल सही। और परमेश्वर को भी वफादार होने देना चाहिए, उन्हें अपने को बहाल करने देकर, हमारी उन दर्द और कष्ट के समय मदद करने देकर और उससे हमारे लिए कुछ शानदार करके।
ये बिल्कुल सही है। मुझसे ये सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। उन्हें जवाब देना मजेदार होता है।
इतने सुंदर जवाबों के लिए आपका भी धन्यवाद।
अपने पर अनुग्रह करें और क्षमा करें। जी हाँ, अपने पर अनुग्रह करें और क्षमा करें। क्षमा करने को तैयार रहते हैं और वे चाहते हैं कि हम हमेशा क्षमा करने को तैयार रहें। जब भी आपको किसी को क्षमा करने की ज़रूरत हो, आपको ये कहकर आरंभ करना है कि परमेश्वर मदद करो, क्योंकि मैं आपको ये करता सुन रहा हूँ। आज आप देख रहे थे और मेरी प्रार्थना है कि जिंजर की व्यक्तिगत कहानी ने आपके दिल को छुआ होगा और जिन सवालों के मैंने जवाब दिए उन्होंने आपको नई जानकारी दी होगी। आपका बाकी का दिन बहुत बहुत बढ़िया बीते।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें jmmindia.org पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।
ये कार्यक्रम Joyce Meyer Ministries के मित्रों और पार्टनर्स द्वारा प्रायोजित है।